अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, Zaki Goat Farm में आपका स्वागत है। दोस्तों एक बार फिर मैं आपके सामने नई वीडियो लेकर हाजिर हूँ। मेरा नाम है Mohd Zeyad। उम्मीद है आप दोस्त भी खैरियत से होंगे। दोस्तों आज की वीडियो बहुत ही जानकारी वाली वीडियो है। कई हमारे ऐसे बकरी के शौकीन और नए फार्मर हैं, वो ये अक्सर सवाल पूछते हैं हमसे कि बकरी और बकरे को रोज़ नहलाना सही है, नहलाना चाहिए या नहीं नहलाना चाहिए। अगर नहलाना रहे तो कितने बजे बकरी को नहलाना चाहिए। कई ऐसे हमारे साथी हैं वो बकरी को या बकरे को जब धूप बहुत ज़्यादा तेज़ हो जाती है तब वो नहलाते हैं। उनके, उनका मानना है कि तेज़ धूप में नहला के कर देंगे तो बकरी जल्दी सूख जाएगी। तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। बकरी एक तो नहलाने के बाद ठंडी हो जाएगी, उसके बाद आप जब धूप में रखेंगे तो अचानक से बकरी तेज़ धूप में गर्म हो जाएगी। सर्द गर्म होने से बकरी को सर्दी और ज़ुकाम होने की संभावना ज़्यादा हो जाती है। ऐसा बिल्कुल भी ना करें। बकरी को नहलाने की सही टाइम नौ से लेके ग्यारह बजे तक सुबह में, और शाम के टाइम अगर ठंड नहीं है तो दो बजे से लेके पाँच बजे तक आप नहला सकते हैं। ठंड के मौसम में नहलाने से, शाम में नहलाने से बचना चाहिए। और अगर नहला रहे हैं आप तो नौ से लेके ग्यारह बजे तक ही नहला दें। और नहलाने के बाद अपनी बकरियों को, अगर ठंडी का मौसम है तो सरसों का तेल बीस से तीस ग्राम जिन भी बकरी या बकरे को आप नहला रहे हैं ज़रूर पिला दें। नहलाने के बाद आप देखेंगे कि आपके बकरियों के जो खाने की स्पीड है वो ज़्यादा हो जाएगी। इंसान भी जब रोज़ नहा लेता है तो उसकी भूख बढ़ती है। आप कभी भी बकरी को नहलाएंगे, नहलाने के बाद जब बकरी सूखेगी तो आपको देखने में ये ज़रूर लगेगा कि पहले के मुकाबले हमारी बकरी अच्छा खा रही है। दोस्तों आज की वीडियो आपको ये नॉलेज वाली वीडियो थी, कैसी लगी कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।